हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक्स-रे करने पर क्या साइड इफेक्ट होते हैं और हमें एक रे करवाना चाहिए या नहीं। मरीज के शरीर के आंतरिक हिस्सों में झांकने के लिए एक्स-रे की जांच जरूरी होती है, लेकिन उसके दुष्प्रभावों से बचना भी असंभव होता है। शरीर से होकर गुजरने वाली एक्स-रे के हमेशा साइड इफेक्ट होते हैं। जब तक बहुत जरूरी न हो एक्स-रे से बचना चाहिए। अपनी ओर से चिकित्सक से पर्चे पर एक्स-रे की जांच कराने की जिद न करें। प्रायः लोग एक्स-रे बिना किसी चिकित्सकीय सलाह के करवा लेते हैं, किंतु ऐसे लोग एक्स-रे के दुष्परिणामों के बारे में नहीं जानते। एक्स-रे, सीटी स्कैन व मेमोग्राफी आदि परीक्षणों में आयोनाइजिंग विकिरणों का प्रयोग किया जाता है, जो कि घातक है, जबकि सोनोग्राफी और एमआरआई में आयोनाइजिंग विकिरणों का प्रयोग नहीं किया जाता है, अतः ये परीक्षण सुरक्षित है। बच्चों और महिलाओं की एक्स-रे जांच के समय विशेष सावधानियां बरतनी चाहिए। बच्चे एक्स-रे के प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं। बच्चों के छोटे शारीरिक आकार की वजह से जननांगों का एक्स-रे से बचाव कठिन होता है। प्रायः बच्चों की एक्स-रे जांच के समय उनके माता-पिता को एक्स-रे कक्ष में रहना आवश्यक होता है। ऐसे समय में माता-पिता को एक्स-रे से बचाव वाले कपड़े पहनना चाहिए व गर्भवती माता को एक्स-रे व सीटी स्कैन के रूम से बाहर रहना चाहिए। गर्भवती महिलाओं की एक्स-रे की जांच अत्यधिक आवश्यक होने पर ही करना चाहिए, वह भी एक्स-रे से बचाव के समुचित सुरक्षा उपायों के साथ। विशेष तौर पर गर्भावस्था के आठवें से पंद्रहवें सप्ताह के मध्य एक्स-रे जांच वर्जित है। अतः एक्स-रे, सीटी स्कैन व मेमोग्राफी की जांच डॉक्टर की सलाह पर ही की जानी चाहिए। दोस्तों, इस प्रकार की हेल्थ संबंधित वीडियो पाने के लिए आप Laxman Health YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।